आज हम बनाने वाले हैं श्री कृष्ण भगवान का बेहद प्रिय प्रसाद, जिसको कहा जाता है panjiri का प्रसाद। अगर श्री कृष्ण भगवान को करना है हैप्पी हैप्पी तो इस जन्माष्टमी ये वाला प्रसाद तो ज़रूर से बनाना ही चाहिए। Panjiri हमारी हड्डियों को मजबूत करती है, इम्यूनिटी को बढ़ाती है और हॉर्मोन्स को भी बैलेंस करने में हेल्प करती है और हमें पेट की समस्याओं से भी छुटकारा मिलता है। बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और हम इसको यूज़ करते हैं प्रसाद के रूप में भी जन्माष्टमी पर। चलिए झटपट से बनाकर तैयार कर लेते हैं आज panjiri का प्रसाद। हमने इसके लिए लिया है, किसी भी बर्तन से आप मेजरमेंट कर सकते हैं। मैंने एक बाउल से सभी चीज़ों का मेजरमेंट यहाँ पर करके दिखाया है। मैंने लिया है साबुत धनिया। इसको हम मीडियम टू लो गैस के फ्लेम पर रोस्ट करेंगे दो से तीन मिनट। इसको बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस जैसे ही इसमें से एक प्यारी सी स्मेल आने लगे तभी इसको बंद कर देंगे। अब इसको निकाल लेंगे दूसरी प्लेट पर ठंडा करने के लिए और इसको जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद में देखते हैं। अब आते हैं हम सेकंड स्टेप पर। हमें फिर से लेनी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में ऐड करना है घी। मैं यहाँ पर डेढ़ टेबल स्पून के जितना घी का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर घी को कम और ज़्यादा कर सकते हैं panjiri बनाने के लिए। अब मैंने लिया है एक बाउल के जितना बादाम। ये लगभग 50 से 60 ग्राम बादाम मैं ले रही हूँ। इनको हमने घी में डालकर हल्का हल्का रोस्ट कर लेना है। ध्यान रहे बादाम ज़्यादा रोस्ट होने से कड़वे हो जाते हैं, तो हमें लगातार चलाते हुए दो मिनट बादाम को सिम गैस की फ्लेम को रखते हुए भून लेना है। दो मिनट के बाद जैसे ही बादाम लाइट गोल्डन होना शुरू हो जाएंगे तभी हमने इन बादाम्स को दूसरे प्लेट में निकाल लेना है ताकि इनकी ओवर हीटिंग एकदम से बंद हो जाए। अब इनको ठंडा होने देते हैं, एक प्लेट में निकाल कर साइड में रख देते हैं। अब जो बाकी बचा हुआ घी है उसके अंदर हम डालेंगे थोड़े से काजू। यहाँ पर काजू की क्वांटिटी मैंने कम ली है, आप चाहें तो जितने हमने बादाम लिए हैं उतने ही आप काजू भी ले सकते हैं। अब काजू को भी हमने एक से डेढ़ मिनट भून लेना है सिम गैस के फ्लेम पर और इनको भी निकाल के रख देना है साइड में। अब इसके बाद में हमें लेनी है किशमिश एक बाउल के जितनी, और किशमिश को भी हम हल्का भून लेंगे घी में। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो किशमिश को भून कर ले सकते हैं, चाहे तो बिना भुनी किशमिश भी panjiri बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब जैसे ही किशमिश थोड़ी सी फूलना शुरू कर जाएगी तभी हमने किशमिश को भी निकाल लेना है। अब इसके बाद में जो थोड़ा सा घी कढ़ाई में वापस बच गया है इस घी में हम डाल देंगे मखाने। यहाँ पर आप मखानों को ड्राई रोस्ट करके भी डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा घी नहीं खाना चाहते panjiri में तो। जो थोड़ा सा बचा हुआ घी था उसमें हमने मखानों को डाल दिया है लगभग दो कप के बराबर, और अब हम इनको भी रोस्ट करेंगे। मखाने भूनने के लिए बहुत ज़्यादा घी की ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो एक चम्मच घी में भी मखाने भुने जा सकते हैं।
और बाहरी तली की कढ़ाई में अगर आप मखाने भूनते हैं तो आप उनको ड्राई रोस्ट भी कर सकते हैं। जैसे ही मखाने हल्के गोल्डन होना शुरू हो जाएंगे तभी हमें गैस का फ्लेम कर देना है ऑफ और मखानों को निकाल लेना है एक थाली में। मखाने भी ठंडे हो जाएंगे। अब इसके बाद में जो हमने सभी ड्राई फ्रूट्स को फ्राई करके रखा हुआ है सभी को हम एक साथ रख देंगे। इसके बाद में अब बारी आती है नेक्स्ट स्टेप की। इसके लिए हमें लेनी है एक और प्लेट और उसके अंदर हम जो ये साबुत ड्राई फ्रूट्स हैं उनको निकाल कर रख देंगे थोड़े-थोड़े सभी ड्राई फ्रूट्स को। अब जो हमने धनिया साबुत भून कर रखा हुआ है उसको हम निकाल लेंगे एक मिक्सर जार में और मिक्सी को दो से तीन बार रोक रोक के हमें धनिए को पीस लेना है। बहुत ज़्यादा बारीक पाउडर इसका बनाकर नहीं तैयार करना है, इसको थोड़ा हमें दरदरा ही रखना है, जैसे panjiri में होता है बिल्कुल उसी तरीके का। ये देखिए, ये इस तरह का हमने धनिए को पीस कर तैयार कर लिया है। ना ये तो बहुत ज़्यादा महीन है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा है। अब इसके बाद में हमें फिर से मिक्सर जार लेना है और इसके अंदर हमें डाल देने हैं मखाने और मखानों को भी हमें एक पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है। इसके बाद में हमें लेना है एक बड़ा सा बोल जिसमें हम panjiri को मिक्स करने वाले हैं। अब जो हमने मखाने पीस कर तैयार किए हैं उसको डाल देंगे इस बोल में और हाथों से खोल देंगे ताकि मखाने में कोई लम्स ना हो। इसके बाद में सभी ड्राई फ्रूट्स को भी हमने इस जार में निकाल लिया है, इनको भी हम ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए झटपट से ये ग्राइंड हो चुके हैं। अब ये भी हमने डाल दिए हैं। हाथों से क्रश करना ज़रूरी है ताकि हमें पता चल जाए इसमें कोई मोटी गांठ तो नहीं बाकी है। इसके बाद में हम लेंगे बरूदा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट और एक कप के जितना लेकर इसमें डाल देना है। आप चाहें तो घी में भी नारियल के बरूदे को भून सकते थे एक से दो मिनट, लेकिन मैं यहाँ पर बिना भुना बरूदा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि इसमें एक मिठास होती है जो किसी भी मिठाई को और हमारी panjiri को बहुत ही टेस्टी बना देगी। अब इसके बाद जो हमने धनिया का पाउडर बनाकर तैयार किया हुआ वो भी इसमें डाल देंगे और ऊपर से डाल देंगे जो हमने साबुत ड्राई फ्रूट्स रखे हुए थे उनको भी। इसके बाद में अब इसमें बारी आती है मीठा डालने की, तो मीठे की जगह हम यूज़ करेंगे मिश्री का, क्योंकि कन्हैया जी को मिश्री बहुत प्रिय होती है। मिश्री का पाउडर बनाकर हम इसमें डाल चुके हैं आधा कप के बराबर। अब करची को चलाते हुए हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप यहाँ पर आधा चम्मच के जितना इलायची पाउडर का यूज़ भी कर सकते हैं। मैंने इलायची पाउडर नहीं डाला है। और अगर आपको panjiri काफ़ी ड्राई लग रही है तो आप दो से तीन चम्मच घी का यूज़ भी कर सकते हैं panjiri को और भी ज़्यादा शाइनिंग वाली बनाने के लिए। अब हम इसको निकाल लेते हैं एक दूसरी प्लेट पर। और ये देखिए झटपट से इस जन्माष्टमी के लिए कन्हैया जी का सबसे फेवरेट प्रसाद panjiri बनकर तैयार हो चुका है। आप भी झटपट से इस तरह से panjiri बनाकर तैयार कर सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching.